लोकसभा में इस बार ममता बनर्जी की अगुवाई वाली पार्टी तृणमूल कांग्रेस यानी कि टीएमसी का जलवा रहा। टीएमसी के किसी एक सांसद के भाषण पर सभी पार्टी सांसद जोरदार समर्थन कर रहे थे। अब आप सोच रहे होंगे आखिर ये कौन है। इसका नजारा सोमवार को उस वक्त देखने को मिला जब टीएमसी सांसद Mahua Moitra अपनी बात कह रही थी और ये कोई और नहीं बल्कि धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाकर एक समय में काफी चर्चा में आई सायोनी घोष हैं। जी हाँ, सायोनी घोष एक बार फिर चर्चा में है। लोकसभा में जब उन्होंने PM Modi पर निशाना साधा तो उनके पास बैठी टीएमसी सांसद सायोनी घोष ने जोरदार समर्थन किया। संसद में पहली बार पहुंची सायोनी घोष की भी काफी चर्चा हो रही है इस वक्त। टीएमसी की युवा शाखा की अध्यक्ष और लोकप्रिय अभिनेत्री सायोनी घोष Jadavpur सीट से सांसद बनी है। सायोनी घोष शिवलिंग को कॉन्डम पहनाने वाली एक विवादित पोस्ट के बाद सुर्खियों में भी आई थी। अब आखिर क्या है पूरा मामला, चलिए आपको विस्तार से बताते हैं और इससे पहले हम आपको बताएंगे कि आखिर सायोनी घोष कौन है। सायोनी घोष एक राजनेता के अलावा बंगाली फिल्म और टेलीविजन एक्ट्रेस भी है। जी हाँ, वह एक गायिका भी है यानी कि सिंगर भी है। वह पश्चिम बंगाल तृणमूल युवा कांग्रेस की अध्यक्ष भी है। वह 24 फरवरी 2021 में टीएमसी में शामिल हुई थी। मार्च 2021 में पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में आसनसोल दक्षिण के टीएमसी ने उन्हें उम्मीदवार बनाया था, लेकिन उस समय वो BJP की अग्निमित्रा पॉल से हार गई थी। जून 2021 में उन्हें टीएमसी की युवा शाखा का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। इससे पहले अभिषेक बनर्जी इस पद पर थे। कॉलेज में पढ़ाई के दौरान वह टेबल टेनिस प्लेयर भी रही, काफी मल्टी टैलेंटेड थी। उन्होंने भरतनाट्यम भी सीखा है। जादवपुर यूनिवर्सिटी में ग्रेजुएशन की पढ़ाई के दौरान उन्हें एक्टिंग के ऑफर मिले और इस दौरान उन्होंने एक्टिंग जगत में कदम रखा। उन्हें टीएमसी महासचिव अभिषेक बनर्जी का करीबी भी माना जाता है। सायोनी घोष बंगाल फिल्मों के अलावा वेब सीरीज और वेब फिल्मों में भी काम कर चुकी हैं। वे टीवी सीरियल में अपनी उपस्थिति दर्ज करा चुकी हैं। सायोनी घोष का जन्म कोलकाता में हुआ। 2009 से जादवपुर सीट पर टीएमसी का कब्जा है। 2009 में टीएमसी के करीब समून और 2014 में डॉक्टर सौगत राय जीते थे। 2019 में टीएमसी ने इस सीट पर स्टार कार्ड खेलकर मिमी चक्रवर्ती को उतार दिया था। पार्टी ने इसके बाद मिमी की लोकप्रियता के बलबूते 2.95 लाख वोटों से जीत हासिल की थी। टीएमसी ने मिमी के राजनीति से हटने की इच्छा के बाद सायोनी घोष पर दाव खेला है। जादवपुर में आने वाली सात विधानसभा क्षेत्रों में छह पर तृणमूल कांग्रेस का कब्जा है। एक सीट इंडियन सेकुलर फ्रंट के पास है। अभिनेत्री से सांसद बनी सायोनी घोष अभिनय को अपना पहला प्यार और राजनीति को अपना आखिरी प्यार करार देती हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में अभिनेत्री सायोनी घोष ने पश्चिम बंगाल के जादवपुर से चुनाव लड़ा था। सायोनी ने अब यह सीट जीत ली है। अभिनेत्री ने भाजपा एक्ट्रेस अनिर्बान गांगुली को two lakh fifty eight thousand two hundred one वोटों से हराया है। आपको बता दें कि सयोनी ने कुल सात लाख सत्रह हजार आठ सौ निन्यानवे वोटों से जीत हासिल की है। अनिर्बान गांगुली को सिर्फ four lakh fifty nine thousand six hundred ninety eight vote मिले थे। सायोनी घोष एक और विवादित बयान को लेकर चर्चा में काफी बनी हुई थी। दरअसल सायोनी घोष शिवलिंग को लेकर एक विवादित पोस्ट के बाद चर्चा में आई थी। आपको बता दें कि सायोनी घोष ने साल 2015 में यह पोस्ट किया था। शिवलिंग को लेकर इस आपत्तिजनक ट्वीट पर सायोनी ने लिखा था कि भगवान इससे ज्यादा दयालु नहीं हो सकते। जैसे ही लोगों ने इस ट्वीट को देखा तो सभी हैरान रह गए और इस पर खूब बवाल हुआ। साल 2021 में यह पोस्ट फिर से वायरल हुई। हालांकि इस दौरान इस ट्वीट की वजह से सायोनी के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज कराई गई थी। वहीं अब यह मामला फिर से चर्चा में आया था। हालांकि इस पर प्रतिक्रिया देते हुए एक्ट्रेस ने कहा था कि यह सब उनका अकाउंट हैक होने के कारण हुआ और यह पोस्ट उन्होंने नहीं बल्कि किसी और ने किया था। तो हमारे आज के इस वीडियो में सायोनी घोष के बारे में बस इतना ही। देखते रहिए द न्यूज़ 15। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।